तो हेलो नमस्ते सत श्री अकाल केम छो and welcome back to my channel. So before I start the video मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि इस पूरे वीडियो में मेरी जो आवाज़ है वो काफ़ी अलग लगने वाली है, क्योंकि लास्ट दो दिन से थोड़ा गले में मेरे को प्रॉब्लम हो रहा है, थोड़ा सर्दी भी हो गया है, तो
मेरा आवाज़ थोड़ा हैवी हो सकता है तो।
आपकी बार थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, क्योंकि जुलाई का महीना है और आप लोगों को पता है जुलाई का जो महीना है मेरा फेवरेट महीना है, क्योंकि अगले नौ दिनों में कुछ होने वाला है। जिसको पता है उसको पता है, जिसको नहीं पता है उसको पता चल ही जाएगा यार, सीधी बात है। कुछ दिनों पहले मैंने अपने Instagram और यूट्यूब पे एक पोल डाला था that what do you prefer, a job life और a business life, and I was very surprise to see that almost sixty seventy percent of people said कि हमको BUSINESS life पसंद है। एंड काफी मेरे को डीएम्स वगैरह भी आए saying that bro I want to do a business, I want to become an entrepreneur, मेरे को जॉब नहीं करना है, you know job करेगा तो मेरा लाइफ खराब हो जाएगा। एंड एक वो वाला पर्सपेक्टिव आ गया था। And I do not blame anybody because Bollywood जो है उसी तरीके से अपने को बना दिया है कि when you do a job तो आपका लाइफ एकदम खराब हो जाएगा, आपका लाइफ एकदम मोनोटोनस हो जाएगा, and when you do a business तो you can you know enjoy your life, आपका लाइफ बहुत सॉर्टेड हो जाएगा। बट वो रियलिटी नहीं होता है, हर किसी को टीवीएफ पिक्चर्स जैसा हैप्पी एंडिंग नहीं मिलता। In reality the story is completely different. So it's been almost five years जब से मैंने अपना करियर चालू किया है, एंड इस पांच साल के पूरे मेरे स्पैन में I have done a job also, मैंने अपना बिजनेस भी किया, अब मैं यूट्यूब भी कर रहा हूँ। तो अब मेरे को एक अच्छा खासा नॉलेज आ गया that what is a job life and what is a business life. और ये जो पूरा वीडियो है is based on my personal experience, my personal opinions about both of these things. तो अगर आप लोग को मेरे ओपिनियंस नहीं अच्छे लगे, अगर आपको गलत लगे तो please let me know in the comments, और आप डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि मे बी इस वीडियो को देखने के बाद काफी लोगों का जो पर्सपेक्टिव है अबाउट बिजनेस कह लो या जॉब कह लो, वो शायद चेंज हो सकता है, शायद से। तो आज से कुछ सालों पहले अगर आप मेरे को पूछो ना, मेरा माइंडसेट ऐसा था कि बॉस अपने को है ना अपना ट्वेल्थ खत्म करना है, फिर एक जॉब लेने का है, फिर ग्रेजुएशन करना है, फिर you know कुछ सालों बाद शादी करनी है, बच्चे करने हैं, एंड अपने को वो वाली जिंदगी जीनी है। बट आज अगर आप मेरे को बोलो तो मेरा पूरा वो पर्सपेक्टिव ही बदल गया है। तो when I started with job hunting I was seventeen और एटीन ईयर्स ओल्ड, एंड मेरा वही टाइम पे सेकंड ईयर जूनियर कॉलेज खत्म होता है। मुंबई में ऐसा इलेवन ट्वेल्थ नहीं होता है, हमारा सेकंड ईयर और फर्स्ट ईयर जूनियर कॉलेज होता है। तो मेरा सेकंड ईयर कॉलेज खत्म हुआ and I started for job hunting and everything. तो I remember once I went till Bhandup, एक बार अंधेरी तक गया था, बोरीवली, मीरा रोड, और अगर आप मुंबई से तो आपको पता है कि वर्ली से ये सब जगह कितना ज्यादा दूर है। बट फिर भी I use to go because भाई अपने दिमाग में वो था कि अपने को है ना जॉब करना है अभी, चाहे कुछ हो या ना हो, एंड अच्छा खासा अपने को एक्सपीरियंस लेना है। तो ये जो जॉब हंटिंग है ये चला फॉर ऑलमोस्ट एक साल, and I went to almost fifty to sixty places interviews देने। कुछ जगह पे मेरा हाँ हुआ बट मैं नहीं गया, कुछ जगह पे मैं गया, फिर काफी सारी चीजें हुई वो टाइम पे। एंड कुछ कंपनीज तो मेरे को ऐसी फ्रॉड कंपनीज मिली, they used to tell me कि यू पे अस फाइव थाउजेंड, ठीक है, हम वो एक सिक्योरिटी डिपॉजिट के तौर पे रखेंगे एंड तुमको हम काम देंगे of typing in a book, and जो जो पेज होएगा वो एक पेज का तुमको हजार या कुछ रुपया मिलेगा, एंड उसमें कुछ तीन सौ पेजेस होते थे। पागल बना देते सीधा कि you will earn like one lakh a month, two lakhs a month, और मैं भी पागल जैसा जाके उनको इंटरव्यू देता। But then gradually I understood कि इट्स अ फ्रॉड, तो मैंने वो सब छोड़ दिया। एंड फाइनली इन टू थाउजेंड एटीन का एंड मेरे को मेरा पहला जॉब मिला। लेकिन मैं अगर आप लोगों को बताऊँ ना, जो बॉलीवुड हमको बता रहा है, जो बॉलीवुड और जो वेब सीरीज हमको सब बताती है that you know when you do a job तो you are in a routine and you can not get out of that cycle. I feel it is a very wrong concept because job करना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। काफी लोगों को जॉब्स नहीं मिलती है एंड काफी लोग जॉब करते हैं because of the circumstances in their life. Financial crisis कह लो या फिर फैमिली प्रेशर कह लो या फलाना जो भी रहता है, वो लोग उसके लिए ही जॉब करते हैं and they do not have the sources to start a business. And let's accept this fact कि जॉब और बिजनेस दोनों ही है ना एक ही सिक्के के दो पहलू है, ठीक है। अगर जॉब्स नहीं है तो ऑब्वियसली बिजनेस नहीं होगा और अगर बिजनेस नहीं है तो जॉब्स जनरेट हो गई नहीं, तो दोनों भी एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, तो कोई एक ऊपर और कोई नीचे नहीं होता है। वो एक बहुत रॉन्ग कॉन्सेप्ट है। जितना जल्दी आप अपने दिमाग से वो चीज निकालोगे ना, उतना जल्दी आपका लाइफ अच्छा हो जाएगा। Trust me when I am saying this, because पहले मेरे को भी ऐसा लगता था जब मैं जॉब करता था, आई यूज्ड टू थिंक कि नहीं यार ये बिजनेस वालों का क्या लाइफ होता है यार, पूरा दिन काम करते हैं, इतना सारा लॉस वगैरह होता है यार, इनका लाइफ मेरे को जीना नहीं है। Then when I started doing a business, तब मेरे दिमाग में था कि यार ये क्या जॉब लोग करते हैं यार, वही नाइन टू फाइव का रोज का रोज, वही सेम रूटीन, अपने को ये लोग से बात नहीं करने का। But then I realise when I started YouTube के भाई दोनों अपनी जगह पे ना बहुत ज़्यादा सही है and we can not compare them at all. तो आप भी कंपेरिजन करना बंद करो। तो मैंने started with my job initial days में I was really happy because मेरे को दो तीन सालों से यही करना था एंड फाइनली मेरे लाइफ में वो चीज़ हो रही थी। और जब मेरे को मेरा पहला सैलरी मिला, I guess two thousand five hundred three thousand rupees था, I was really happy and मतलब मेरा लाइफ है ना वो मक्खन जैसा हो गया था एकदम कि हाईवे पे अपन फास्ट गाड़ी चला रहे हैं, no traffic, no signal, nothing. But जैसे जैसे फिर धीरे धीरे टाइम गया, I realise for a fact कि ये लाइफ है ना मेरे लिए नहीं बनी है। This is my, again I am saying this is my personal opinion and मेरे को ऐसा लग रहा था कि नहीं, ये ये चीज पर्टिकुलरली मेरे से नहीं होने वाली है। I am ready to take some risk and start my own business. But वही था कि वो टाइम पे मेरे को पता नहीं था how should I start a business. Plus plus वो टाइम पे भाई अपने पास पैसे वगैरह भी कुछ नहीं थे, तो how should I start a business. तो ये चीज मैंने मेरे कलीग को बोली, वो भी ग्राफिक डिजाइनर ही था एंड उसको वीडियो एडिटिंग का भी बहुत अच्छा नॉलेज था। तो उसने मेरे को एक आइडिया दिया that we both can start a company of social media, ठीक है। और ये दो हज़ार अठारह की बात है जब SOCIAL MEDIA पे इतना ये सब फेमस नहीं था कि कोई कंपनी दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करे थ्रू एसईओ वगैरह। एंड वो टाइम पे हमने ये पूरा आइडिया सोचा था। So we started a company called as Oculus. हम लोग ने जीरो इन्वेस्टमेंट से चालू किया, but we printed our visiting cards और हमने एक हमारी वेबसाइट भी बनाई जिसके ऊपर हमने लिखा that what all packages do we give, how we will promote a company's product online, ठीक है। सो आई स्टिल रिमेंबर ये जो पूरा हमने जो छोटा सा एक बिजनेस का मेरा फेस था, BUSINESS LIFE का मेरा एक फेस था, this went on till I guess two months and starting के दस दिनों के अंदर ही हम लोग ने कुछ हंड्रेड कंपनीज थी जिनको डीएम किया था, जिनको ईमेल किया था कि see we have started with a new company and हम लोग तुम्हारा ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ाएंगे। उसमें से चालीस पचास ने तो हमको भाव दिया ही नहीं, इग्नोर किया। पंद्रह से बीस कंपनीज थी जिन्होंने हाँ बोला एंड उनके साथ हमारा कन्वर्सेशन आगे बढ़ा। तो मैं अभी आप लोगों को एक किस्सा सुनाता हूँ मेरे इस BUSINESS LIFE के फेस से। काफी फनी इंसिडेंट है और काफी मतलब मेरे को सीखने मिला वहां से। सो I remember एक दिन मेरे को मेरे क्लाइंट का कॉल आया, उसका कुछ सलून वगैरह था, तो उसने मेरे को कॉल करके बोला कि Aman let's have a meeting and let's finalise कि हम लोग इस चीज को आगे कैसे लेके जाएंगे। तो मैं खुश हो गया कि भाई अप-, अपने को पहला क्लाइंट लॉक होने वाला है। तो मैं मेरे ऑफिस से फटाफट निकल के सीधा बांद्रा गया उसको मिलने के लिए। And as soon as I reach there, वहाँ पहुँचते पहुँचते मेरे को डेढ़ घंटा लगा because it was in a very interior lane. तो वहाँ पहुँचा मैं and and I call that guy, तो वो मेरे को बोला कि अमन तू बैठ थोड़ी देर, I will come in some time. आधा घंटा हुआ, एक घंटा हुआ, वो आया नहीं। मैं वापस उसको कॉल किया, but after I guess one and half hour वो आया। डेढ़ घंटा मेरे को बिठा के रखा, बट फाइनली वो आया एंड हमारी बात चालू हुई। And I don't know why, but after like half an hour of talking he was very satisfied, he was very happy to start with this. And हमारा डील ऑलमोस्ट क्लोज होने वाला था, where he he will pay us ten thousand rupees and we will promote him on Instagram हो गया, यूट्यूब हो गया एंड फेसबुक एड्स वगैरह पे हो गया। बट पता नहीं आउट ऑफ नो वेयर उसी रात को वो मेरे को कॉल करके बोलता है कि Aman I won't be able to do this, so I am sorry. इतना बोल के बंदे ने फोन काटा। वो टाइम पे जो दिमाग का आ, दिमाग का दही हो गया भाई साहब, दिमाग का दही हो गया। बहुत बहुत अंदर से ऐसा गुस्सा आ रहा था मेरे को, और मैंने सोच लिया था कि नहीं करना बिजनेस मेरे को, इससे बेटर तो जॉब है भाई, स्टेबिलिटी तो है लाइफ में। ये क्या, ये क्या हो गया, मतलब मैं ऑल द वे चार घंटा मेरा वेस्ट किया एंड इवेंचुअली मेरे को क्या सुनने मिलता है, आई एम सॉरी। देन वो कहते हैं ना कि जहाँ चाह है वह राह है। इवेंचुअली एक महीने के बाद हम लोग को एक क्लाइंट मिला, उसका कैफे वगैरह का था। एंड अगर एक ऑनेस्ट बात बताऊँ तो जो बिजनेस मैंने किया था इसके अंदर जो कुछ भी मैंने सीखा था ना, इस चीज को मैंने अप्लाई किया मेरे यूट्यूब पे जब मैंने स्टार्टेड इनिशियली, एंड मेरा ग्रोथ होने लग रहा था। तो वो टाइम पे तो मेरा कुछ बड़ा नहीं, बट ये चीज मेरे को अप्लाई हुई यूट्यूब में। तो अगर मैं ये बिजनेस नहीं करता तो शायद से वो जो स्किल्स थे वो मैं सीख नहीं पाता और वो यूट्यूब में अप्लाई हो नहीं पाते, और आज शायद से ये वीडियो भी नहीं बनता। तो देख रहे हो, जो होता है ना अच्छे के लिए ही होता है। So now let's talk about the pros and cons of job and business. तो पहले जॉब की बात करते हैं। सबसे बड़ा pro of doing a job is that you can spend time with yourself. आप खाली आठ घंटा दिन में काम करो, उसके बाद पूरा दिन आपका, आपको जो करना है आप कर सकते हो, मूवी जाओ, थिएटर जाओ। Second pro is that you follow a routine, and जब आप एक रूटीन फॉलो करते हो ना, आप बहुत ज्यादा डिसिप्लिन हो जाते हो, और जब आपकी डिसिप्लिन लाइफ में बहुत बढ़ जाता है तो आपका जो मेंटल पीस है ना वो एकदम टॉप नॉच हो जाता है। जो मेरा इतना नहीं हुआ था, but it was nice, I was happy in my job life and मैं एक वो सेटिस्फैक्शन जोन में आ चुका था। Now talking about the con, सबसे बड़ा con is that you are working for somebody else for almost twenty six days in a month, और रिटर्न में आपको सिर्फ पैसे मिल रहे हैं, आपको क्रेडिट्स वगैरह कुछ कभी मिलता नहीं, सिर्फ आपको पैसे मिलते हैं। तो I feel that in the longer run this is the biggest con. Now let's talk about the pros of a business. ठीक है, सबसे पहला प्रो है कि तुम खुद के मालिक हो। आज मैं अपना खुद का यूट्यूब चैनल चला रहा हूँ, which I consider as a business, and if you are a creator I feel initially ठीक है हॉबी जैसा ले लो, but after a point treat this as a business, because अगर आप सही तरीके से अपने यूट्यूब चैनल को चलाओ ना, trust me this can be a very big business for yourself and it can fetch you a lot a lot of money. Second pro of business life is the growth rate. जो आप जॉब में छह साल में सीखोगे ना, अगर आप वो SOCIAL MEDIA या फिर एक बिजनेस करो ना, आप वो दो या तीन साल में सीखोगे। Trust me, I am not kidding on this, आप बहुत जल्दी सीखोगे। प्लस आपका जो एक्सपीरियंस होगा ना वो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस होगा, एंड चाहे कुछ भी बोलो लेकिन एक्सपीरियंस जो है ना सबसे बेस्ट टीचर है। Now talking about the cons of business life, ये सुन के लो, सब लोगों को लगता है business life is a very jelly world, strawberry world. आप जैसे ही एंटर करते हो आपको बहुत सारे पैसे मिलते हैं, आप डैन बिल्जेरियन जैसा घूम सकते हो, साहिल खान जैसा बॉडी बना सकते हो and you can enjoy your life. But वो रियलिटी नहीं है बॉस, बिकॉज यहाँ पे भी बहुत सारे कॉन्स होते हैं। You go through a lot of anxiety, a lot of depression, a lot of failures. मतलब दो महीने के टाइम में यार मैंने ऑलमोस्ट दस पंद्रह क्लाइंट्स खो दिए थे यार, मतलब वो आए नहीं थे कभी, बट एक को कहते हैं ना कि हाँ बोल के फिर उन लोग ने मेरे को ना बोला था। एंड काफ़ी लोग ऐसे भी थे जिन्होंने हाँ बोल के सब रेडी भी हो गया था तब उन्होंने ना बोला। तो इतना सब फेलियर्स वगैरह जब आप देखते हो ना, इवेंचुअली आपको बहुत एंजाइटी हिट होता है, काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन होता है। And another con of business life is that you really do not have time. You are working twenty four seven. आपके लिए संडे क्या मंडे क्या, जब आप जॉब करते हो तो आपको पता होता है कि संडे को सुबह उठ के मैं रिलैक्स करूंगा, बट जब आप बिजनेस करते हो तब आपको पता है कि भाई संडे को भी काम है, मंडे को भी काम है, मंडे रात को भी काम है और ट्यूसडे मॉर्निंग को भी काम है। For example if I talk about this YouTube channel, भाई अपना संडे हो या मंडे हो, अपने को जब भी टाइम मिले अपने को वीडियो बनाना पड़ता ही है। But again I am saying ये जो दोनों जिंदगी है ना, जॉब एंड बिजनेस, ये दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। तो प्लीज अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो do not look down upon the people जो जॉब कर रहे हैं, बिकॉज वो भी अपना काम कर रहे हैं। Maybe they are happy in their life, maybe they they want to be that stable person, they want to be comfortable inside their comfort zone. वही ऑन द अदर हैंड जो लोग जॉब कर रहे हैं उनको लगता है कि यार जो बिजनेस कर रहा है वो मतलब अपनी जिंदगी नहीं जी रहा है, बस वो पूरा दिन काम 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 कर रहा है और ऐसी जिंदगी क्यों जिए। It's his life. अगर उस बंदे को वैसा जीना पसंद है, अगर उसको हासिल करना पसंद है तो उसमें गलत ही क्या है। Today I have started with my YouTube channel and मेरा फ्यूचर में स्टार्टअप्स वगैरह भी करने का प्लान है, मेरा काफी प्लान है that I will make my team, मैं इस टीम को बहुत बड़ा बनाऊंगा, मेरा ये सब प्लान्स है। बट अगेन ये मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है and I am very happy with this decision till now. बस आगे कुछ गड़बड़ ना हो जाए। So that's my opinion on job life and business life. अगर आप लोगों को कुछ भी बताना है अबाउट दिस पर्टिकुलर थिंग और if you want to share any story तो let me know in the comment. तो if you enjoyed this video like करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो आपको करना है कर सकते हैं। आप मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक साइनिंग ऑफ Foot Prints, शुक्रिया।